क्या आप जानते हैं कि पेन का आविशकार किस ने किया नहीं तो आए जानते हैं लिखना तो बहुत ही पुराना तरीका रहा है उस दौर में भी लिखा जाता था बहुत पहले का जो तरीका था लिखने का ऐसा था जैसे कि कोई चीज लेकर स्याही में डुबो कर और फिर निकाल कर लिखा जाता था यह तरीका हमेशा बहुत पहले चलता था और फिर जाकर पेन का आविशकार हुआ पेन का आविश्कार LeafSeer Waterman ने 900 तिरपन्ध में किया बहुत पहले से जब लिखा जा रहा है तो इसका कोई सबूत नहीं है कि आविश्कार किस ने किया लेकिन कुछ लोगों का माना है कि उन्होंने आविश्कार किया था फिर लोगों ने और तरक्की किया और इसमें तब्दीलिया लाते रहे हैं फू इन्वेंटिट फाउंटेन पैन दुनिया का सबसे पहला पैन आविशकार सन 1827 में पेकराचे पोएन रूप के द्वारा फाउंटेन पैन का आविशकार किया गया था जिसमें पैन को स्याही में दुबो कर लिखा जाता था लेकिन इसमें बहुत सारी खामिया थी जिसे बाद में सन 1888 में जॉन जे लाउट ने इन खामियों को दूर किया और बॉल पैन का आविशकार किया हमारा वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा तो लाइक और सबस्क्राइब और बैल आइकन खुद दबा दें